शुरुआत करेंगे सबसे पहले कि Palmistry होता क्या है, कैसे ये बना, क्यों, कैसे, किस तरह से काम करता है। इसका एक मैं छोटा सा बेसिक ओवरव्यू दे देता हूँ आप सभी को। देखो, Palmistry नॉर्मली हम लोग क्या देख समझते हैं कि एक जब बच्चा पैदा होता है तो उस जब वो पैदा होता है उस उस टाइम से ही उसका भाग्य चालू होता है, उसकी किस्मत चालू होती है या उसका जो पूरा लाइफ सर्कल चालू होता है। लेकिन Palmistry उसके पहले से शुरू हो जाता है। जब बच्चा पेट में होता है तो सबसे पहले बच्चे का जो ना स्पाइनल कॉर्ड बनता है, उसके बाद दिमाग, उसके बाद हार्ट, उसके बाद धीरे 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 चीजें जो है एक्सपैंड होते हुए बनती है। तो सबसे लास्ट में जो बनता है वो है हाथ और पैर, हाथ की हथेली और पैर के तलवे, फीट, ठीक है। और वो जब बनते हैं तो ऐसे खुले रहते हैं, ओपन। उसके बाद जब पूरा कंप्लीट बन जाता है फिर वो मुट्ठी बंद होती है। तो जैसे वो मुट्ठी बंद होती है, मुट्ठी बंद होने के बाद जो फोल्ड पड़ता है ना, उसके बाद वो रेखा डेवलप होने लग जाती है। तो Palmistry जो हाथ में रेखाएँ बनती हैं उसकी शुरुआत मदर के पेट से ही बच्चे के अंदर होने लग जाता है। फिर जब बच्चा पैदा होता है उसके बाद से फिर धीरे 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 उसके रेखाएँ जो है डेवलप होती रहती हैं। किसी भी बच्चे का अगर हाथ देखना है तो कम से कम 12 साल तक किसी भी छोटे बच्चे का हाथ देखकर कोई फायदा नहीं है। ये एक बेसिक फॉर्मूला है। बहुत छोटे बच्चे का हाथ देखना, देखने से आपको जो प्रिडिक्शन देंगे वो काम नहीं करेगा। उसके पीछे सबसे बड़ा रीजन यह है कि 12 साल तक बच्चा जो होता है वो माँ-बाप के अंडर होता है, ठीक है, या कोई ना कोई अभिभावक होता है। जैसे अनाथ बच्चे कुछ होते हैं, अब वो जो है उनके तो ऊपर कोई ना कोई अभिभावक होता ही है, तो उनके ऊपर जो भी उनके पेरेंट होते हैं उनका आशीर्वाद होता है। तो उनके कंट्रोल में होने की वजह से भाग्य का काम या हस्तरेखा का काम वहां पर इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं होता है। 12 साल कंप्लीट होने के बाद जब टीन एज शुरू होता है, 13, 14, 15, जब एक्चुअली दिमाग, जब जो है ना इंसान दुनियादारी समझता है, अपना दिमाग यूज करता है, उसके बाद से ही रेखाएँ बदलती हैं और रेखाएँ बहुत प्रोमिनेंट होनी होती जाती हैं। किसी भी व्यक्ति का अगर हाथ आपको चेक करना है तो कम से कम 12 साल के बाद ही किसी का हाथ या हाथ की रेखाओं को चेक करें।
उसके पहले करेंगे तो जो भी आप प्रिडिक्शन देंगे उसका कोई फल नहीं मिलेगा, क्योंकि वो भविष्य में जाकर बहुत बदलता है। बारहवें साल के बाद से हाथ की रेखाएँ ना बहुत रैपिडली चेंज होती हैं, स्पेशली जो मुख्य रेखाएँ हाथ में होती हैं, जो गहरी रेखाएँ होती हैं। कौन कौन सी गहरी रेखाएँ होती है? हृदय रेखा, मस्तिष्क रेखा और जीवन रेखा। ठीक है, ये तीन रेखाएँ सबसे महत्वपूर्ण है और तीनों रेखाएँ बहुत गहरी होती हैं।